नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। मैं हूं तृप्ति। भारत की स्वर कोकिला और भारत रत्न लता मंगेशकर के निधन से पूरा देश और दुनिया भर के संगीत प्रेमी दुख में हैं। लता मंगेशकर ने देश को सुरों की वो धरोहर दी है कि जब तक ये दुनिया है तब तक उनकी आवाज गूंजती रहेगी। आज से वो अमर हो गई हैं। लेकिन लता मंगेशकर ने सिर्फ सुरों की धरोहर नहीं दी है, वो मिसाल है उस हिंदूवादी चेहरे की जिसने वामपंथी बॉलीवुड में रहकर अपनी हिंदूवादी विचारधारा के साथ कोई समझौता नहीं किया और शिखर पर पहुंचकर भी दिखा दिया। इसके साथ ही देश और दुनिया में सम्मान और यश भी पाया। सुर साम्राज्ञी लता मंगेशकर का सम्मान सिर्फ संगीत या फिल्मी दुनिया में नहीं था, खेल जगत से लेकर राजनीति के गलियारों में भी उनका सम्मान करने वाले प्रशंसकों की कमी नहीं थी। यही वजह है कि देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi से लेकर विपक्ष के नेता राहुल गांधी तक लगभग सभी राजनीतिक पार्टियों और उनके नेताओं ने लता दीदी के निधन पर शोक जताया और उन्हें श्रद्धांजलि दी। पीएम मोदी तो उनके अंतिम संस्कार में शामिल होने मुंबई तक पहुंच गए। ये बात किसी से नहीं छुपी है कि पीएम मोदी और लता मंगेशकर एक दूसरे से कितना स्नेह रखते थे, एक दूसरे के कितने बड़े प्रशंसक थे। भारत रत्न लता मंगेशकर से पीएम मोदी का कितना स्नेह था ये सबको पता था। पीएम मोदी उन्हें लता दीदी कहकर संबोधित करते थे और साल 2019 के सितंबर महीने में प्रसारित मन की बात कार्यक्रम में लता दीदी के साथ हुई बातचीत की रिकॉर्डिंग भी पीएम मोदी ने सुनाई थी। वहीं देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू का ये किस्सा भी हर कोई जानता है कि कैसे 26 जनवरी 1963 को वो लता मंगेशकर का गाना ए मेरे वतन के लोगों सुनकर उनकी आंखों में आंसू आ गए थे। यानी देश के प्रथम प्रधानमंत्री से लेकर वर्तमान प्रधानमंत्री जो दो अलग-अलग विचारधाराओं के हैं, सबके दिल में लता मंगेशकर के लिए सम्मान था और लता मंगेशकर ने भी सबका सम्मान किया। लेकिन जिन लता मंगेशकर को देश की हर राजनीतिक पार्टी और विचारधारा के लोग पसंद करते थे, उनकी खुद की विचारधारा क्या थी ये बहुत कम लोग जानते हैं। और जो जवाहरलाल नेहरू उनके देशभक्ति के गाने को सुनकर आंसू बहा रहे थे, उनकी कांग्रेस सरकार ने लता मंगेशकर के भाई हृदयनाथ मंगेशकर को सिर्फ इसलिए नौकरी से निकाल दिया था क्योंकि उन्होंने उनकी विचारधारा से मेल ना रखने वाली कविता पर धुन बना दी थी। तो क्या थी लता मंगेशकर और उनके परिवार की विचारधारा? जवाब मिलता है 26 फरवरी साल 2014 में उनके एक ट्वीट में। उन्होंने एक तस्वीर पोस्ट की थी जिसमें वो स्वतंत्रता सेनानी वीर सावरकर के साथ थीं। ये ट्वीट उन्होंने वीर सावरकर की पुण्यतिथि पर किया था और लिखा था कि मेरे पिता समान वीर सावरकर जी के साथ मेरी ये पिक।
लेकिन 2014 में जब लता जी ने ये ट्वीट किया था तब मोदी सरकार सत्ता में नहीं आई थी और ना ही कांग्रेस और बीजेपी के बीच वीर सावरकर को लेकर वैसी जंग चल रही थी जैसी कि आज चल रही है। लेकिन इस तस्वीर ने यह साफ कर दिया था कि लता मंगेशकर के जीवन में वीर सावरकर का क्या महत्व है। इसके बाद बीजेपी की सरकार आई और बीजेपी के लिए वीर सावरकर का महत्व और सम्मान को देखते हुए कांग्रेस के साथ-साथ कई विपक्षी पार्टियां और उनके समर्थक वीर सावरकर और देश के लिए उनके योगदान को न सिर्फ नकारते रहे हैं बल्कि उन्हें बदनाम करने की कोशिश भी करते रहे हैं। वामपंथी विचारधारा के दबदबे वाले बॉलीवुड में जहां सावरकर या दक्षिणपंथी विचारधारा को लेकर या तो खामोशी छाई रहती है या फिर सिर्फ विरोध के सुर उठते हैं, वहां लता मंगेशकर अपने विचारों और विचारधारा पर शुरू से लेकर अंत तक अडिग रही। इसकी मिसाल उन्होंने दी साल 2019 में वीर सावरकर की जन्मतिथि 26 मई पर एक ट्वीट करके। उन्होंने ट्वीट किया, नमस्कार, आज स्वतंत्र वीर सावरकर जी की जयंती है। मैं उनके व्यक्तित्व को, उनकी देशभक्ति को प्रणाम करती हूँ। आजकल कुछ लोग सावरकर जी के विरोध में बातें करते हैं, पर वो लोग ये नहीं जानते कि सावरकर जी कितने बड़े देशभक्त और स्वाभिमानी थे। इतना ही नहीं, लता मंगेशकर ने एक ट्वीट करके ये भी बताया कि वीर सावरकर और उनके परिवार के कितने घनिष्ठ संबंध थे। लता मंगेशकर ने सावरकर के साथ अपने परिवार के रिश्ते की पुष्टि करते हुए एक ट्वीट किया, वीर सावरकर और हमारे परिवार के बीच घनिष्ठ संबंध थे, इसीलिए उन्होंने हमारे पिताजी के नाटक कंपनी के लिए एक नाटक संन्यस्त खड़ग लिखा था। ट्वीट के साथ लता मंगेशकर ने नाटक का गाना भी पोस्ट किया था, जिस पर कई लिबरल और वामपंथी विचारधारा के लोगों के पेट में काफी दर्द हुआ था और वो भारत रत्न लता मंगेशकर को ट्रोल करने से भी बाज नहीं आए। ऐसा नहीं है कि बीजेपी के शासन में आने के बाद ही या फिर Twitter के आने के बाद ही लता मंगेशकर वीर सावरकर की समर्थक और प्रशंसक बनी। उनके जीवन पर वीर सावरकर का प्रभाव बचपन से ही रहा, जो अंतिम सांसों तक बना रहा। अगर वीर सावरकर ना होते तो शायद लता मंगेशकर संगीत के क्षेत्र में आती ही नहीं। ये राज लता मंगेशकर पर लिखी यतीन्द्र मिश्र की किताब लता सुरगाथा से खुलता है। यतीन्द्र मिश्र ने लता मंगेशकर से 6 साल के दौरान टेलीफोन पर की गई बातचीत के आधार पर इस किताब को लिखा है। इसीलिए इस किताब को लता मंगेशकर की कहानी उनकी जुबानी भी कहा जाता है। इस किताब में लता मंगेशकर ने उन तमाम नामों का जिक्र किया है जिन्हें वे बेहद पसंद करती थीं, जिनका सम्मान करती थीं और जिनकी प्रेरणा से वो संगीत की दुनिया में पहुंची। जिन लोगों ने वो किताब पढ़ी है उनमें से कई लोग ये जानकर हैरान रह गए कि उन तमाम नामों में से एक नाम प्रखर राष्ट्रवादी क्रांतिकारी वीर सावरकर का है। किताब के पेज नंबर 40 पर यतीन्द्र लिखते हैं कि बहुत कम लोग ये जानते हैं कि अपनी किशोरावस्था में उन्होंने समाज सेवा का प्रण लिया था। इसके लिए वो राजनेता एवं क्रांतिकारी वीर सावरकर से कई दिनों तक विमर्श में उलझी थीं और उन्हें समाज सेवा करते हुए राजनीति के पथ पर जाना है या कुछ और करना है।
Savarkar जी ने ही उन्हें समझाया था कि तुम एक ऐसे पिता की संतान हो जिनका शास्त्रीय संगीत और कला में शिखर पर नाम चमक रहा है। अगर देश की सेवा करनी है तो संगीत के मार्फत समाज की सेवा करते हुए उसे किया जा सकता है। और यहीं से लता मंगेशकर का मन बदला और उन्होंने खुद को पूरी तरह संगीत के लिए समर्पित कर दिया। लता मंगेशकर के फैंस और उनके निधन पर दुख जताने वाले प्रत्येक व्यक्ति को एक तरह से सावरकर का एहसानमंद होना चाहिए कि अगर उन्होंने उस दिन लता मंगेशकर को राजनीतिक या सामाजिक क्षेत्र से समाज सेवा करने से ना रोका होता तो देश को लता मंगेशकर जैसी स्वर साम्राज्ञी नहीं मिलती। यतीन्द्र मिश्र ने एक सवाल के रूप में जब लता मंगेशकर से पूछा कि राजनीतिक क्षेत्र में कोई ऐसा व्यक्ति है जो आपको पसंद हो या उस व्यक्ति की शख्सियत आपको बहुत पसंद हो, तो लता मंगेशकर ने बताया कि मुझे इंदिरा गांधी व्यक्तिगत रूप से पसंद है, पंडित जवाहरलाल नेहरू की भी मैं तहे दिल से इज्जत करती हूँ, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जी को मैं एक बड़े नेता के रूप में मानती हूँ, सक्रिय राजनीति से अलग मगर देश प्रेम में डूबे किसी राजनीतिक चरित्र की बात करें तो मैं वीर सावरकर को गहरे सम्मान से याद करती हूं। हालांकि एक दूसरे सवाल के जवाब में वो राजनीतिक लोगों में अटल बिहारी वाजपेयी, लालकृष्ण आडवाणी और Narendra Modi का नाम भी अपने करीबी लोगों में लेती हैं। वैसे वीर सावरकर लता मंगेशकर के सिर्फ प्रेरणा स्रोत नहीं थे। बहुत कम लोग ये जानते होंगे कि लता मंगेशकर ने सावरकर के लिखे गीत हे हिंदू नरसिम्हा को आवाज दी थी। इसके अलावा भी सावरकर के लिखे कई गीत लता मंगेशकर की आवाज बनकर श्रोताओं तक पहुंचे हैं। लेकिन वीर सावरकर के गीतों को धुन देने वाले लता मंगेशकर के भाई हृदयनाथ मंगेशकर के साथ क्या हुआ था, ये जानकर आपको पता चल जाएगा कि नेहरू के शासनकाल में कांग्रेस कितनी सहिष्णु थी और व्यक्तिगत आजादी कितनी थी। इसका खुलासा खुद हृदयनाथ मंगेशकर ने एक टीवी चैनल को दिए इंटरव्यू में किया था। उन्होंने बताया था कि मैं उस समय ऑल इंडिया रेडियो में काम कर रहा था, मैं सत्रह साल का था और मेरी तनख्वाह पाँच सौ रुपये प्रति माह थी। आज यह मूंगफली भर हो सकती है, लेकिन उस समय पाँच सौ रुपये एक मोटा वेतन माना जाता था। संक्षेप में कहूं तो मुझे ऑल इंडिया रेडियो से निकाल दिया गया था क्योंकि मैंने वीर सावरकर की प्रसिद्ध कविता ने मजसी ने परत मातृभूमि सागर प्रण के लिए एक संगीत रचना बनाने का विकल्प चुना था। हालांकि हृदयनाथ ने किसी नेता का नाम नहीं लिया, लेकिन बिना नाम लिए बता दिया कि कांग्रेस में किसके शासनकाल ने वीर सावरकर के नाम पर उनकी नौकरी तक ले ली। हृदयनाथ मंगेशकर का जन्म उन्नीस सौ सैंतीस का है और जब उनको सत्रह साल की उम्र में एआईआर से निकाला गया था तो साल था उन्नीस सौ चौवन और तब कांग्रेस के शासनकाल में प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू। और सावरकर के लिए उनकी क्या भावनाएं थी ये भी आज पूरा देश जानता है। लेकिन सावरकर के गीतों को धुन देने वाले कला के क्षेत्र के लोगों को भी वो नहीं बख्शते थे, ये थी उनकी सहिष्णुता।
लेकिन उल्टी धारा में भी अपनी विचारधारा के साथ चलना लता मंगेशकर को भारतीय सिनेमा के लोगों से अलग बनाता है। उन्होंने कभी भी अपनी हिंदूवादी विचारधारा को ना तो छुपाया और ना ही दबाया। बीजेपी नेता लालकृष्ण आडवाणी ने लता मंगेशकर के निधन पर दुख जताते हुए कहा कि लता मंगेशकर की आवाज में गाया गया राम भजन 1990 में उनकी राम रथ यात्रा की सिग्नेचर ट्यून बन गया था। वो बताते हैं कि मुझे वो समय याद है जब उन्होंने बेहतरीन श्री राम भजन रिकॉर्ड किया था और मेरे सोमनाथ से अयोध्या तक राम रथ यात्रा शुरू करने से पहले उसे मुझे भेजा था। वहीं बीजेपी नेता और पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी को वो अपने पिता तुल्य मानती थीं। वाजपेयी सरकार के दौरान ही यानी 2001 में लता मंगेशकर को भारत रत्न भी मिला। वहीं पीएम मोदी के काम और देश के प्रति समर्पण को वो खुलकर कहती रहीं। इसकी एक बड़ी वजह शायद ये है कि जिन वीर सावरकर को वो अपने जीवन का प्रेरणा स्रोत मानती थीं, उनको राष्ट्रीय स्तर पर सम्मान दिलाने की ईमानदार कोशिश सिर्फ बीजेपी की तरफ से ही की गई। लता मंगेशकर आज भले ही इस लोक में नहीं है, लेकिन अपने गुणों से अपनी संस्कृति, अपनी सभ्यता और अपनी विचारधारा को दृढ़ता के साथ कैसे सहेजा जाता है, इसकी वो मिसाल देकर गई हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें।